नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर में आग लगने की घटना सामने आई है। इस घटना में छह लोगों की जान चली गई है। जान जाने का कारण झुलसना सामने आया है। बता दें कि आग हाथ के दस्ताने बनाने वाली फैक्ट्री में लगी थी। दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और वह राहत कार्य में जुटी हुई हैं। आग पर काबू पा लिया गया है। पहले सामने आया था कि पांच लोग इस फैक्ट्री के अंदर आग के बीच फंस गए हैं। जानकारी के मुताबिक महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर में एक हाथ के दस्ताने बनाने वाली कंपनी के अंदर रविवार तड़के भीषण आग लग गई। स्थानीय लोगों ने कहा, वालुज एमआईडीसी क्षेत्र में स्थित इमारत के अंदर पांच कर्मचारी फंसे हुए हैं। छत्रपति संभाजीनगर के वालुज एमआईडीसी इलाके की रियल सनशाइन कंपनी में भीषण आग लग गई है और कुछ कर्मचारियों के अंदर फंसे होने की खबर है। वहीं छह लोगों की जान जाने की खबर अब तक पुलिस ने दी है। घायलों को छत्रपति संभाजीनगर के सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। आग बुझाने के लिए दो से तीन फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को कड़ी मेहनत करनी पड़ी। बड़ी संख्या में घटनास्थल पर पुलिस मौजूद थी। फिलहाल आग पर पूरी तरह से काबू पा लिया गया है। बताया जा रहा है कि यह कंपनी कॉटन के हैंड ग्लव्स तैयार करती है। आग लगने से इलाके में अफरा तफरी की स्थिति बनी हुई है। लोग चीख पुकार कर रहे हैं और इमारत के अंदर फंसे अपने रिश्तेदारों को बचाने के लिए मदद की गुहार लगा रहे हैं। कंपनी के कर्मचारी ने मीडिया को बताया कि इमारत के अंदर पांच कर्मचारी फंसे हुए हैं। स्थानीय लोगों ने फंसे हुए चार श्रमिकों की पहचान भुल्ला शेख, कौसर शेख, इकबाल शेख और मगरूफ शेख के रूप में की है। मजदूरों ने बताया कि रात में कंपनी बंद थी और जब आग लगी तो वे सो रहे थे। उन्होंने कहा, जब आग लगी तो इमारत के अंदर 10-15 लोग थे। कुछ लोग भागने में सफल रहे, लेकिन अन्य अभी भी अंदर फंसे हुए हैं। अधिकारियों के मुताबिक दमकल और फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुंच गईं और इमारत के अंदर फंसे लोगों को बचाने के प्रयास शुरू कर दिए हैं। उन्होंने कहा, आग पर काबू पाने के बाद प्रयास किया जा रहा है। ऐसे ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे inkhabar. धन्यवाद।